नमस्कार, आप देख रहे हैं News World India, आपके साथ मैं हूं Kajol Narayan. बहुत स्वागत है आपका हमारे खास प्रोग्राम लोकतंत्र का सच में। भारत भले ही लोकतांत्रिक देश है, मगर यहाँ की पार्टियां सिर्फ लोकतांत्रिक तरीकों से नहीं चल सकती। पहले तो कुछ राजनीतिक दल के बड़े नेता इस बात को लेकर चिंतित भी रहते थे, अब क्या कोई इसकी फिक्र करने वाला बचा भी है? ऐसा तमाम सवाल सामने आते हैं। पार्टी मां होती है, आप मेरे चाचा थे, पिता के गुजर जाने के बाद आप ही घर के अभिभावक थे। चाचा के गुजर जाने के बाद भाई को मैंने अपनाया और सहारा दिया। मां को आपसे बहुत उम्मीदें थीं, मगर पिता के गुजर जाने के बाद आपने मुंह फेर लिया, जबकि पिता ने अपने भाइयों को अपना सहारा बनाकर रखा, हमेशा सहारा दिया और आगे बढ़ाया। काश आप रिश्तों को इस कीमत को समझ पाते। ये पंक्तियां वैसे तो किसी पारिवारिक विवाद से जुड़ी लगती हैं, जिसमें भतीजा अपने चाचा पर बेदिली के आरोप लगाते दिख रहा है और कह रहा है कि पिता के न रहने पर आपने हमें सहारा नहीं दिया, जबकि पिता ने आपको अपने पैरों पर खड़ा किया, आगे बढ़ाया था। अगर ये पत्र व्यक्तिगत होता तो इसमें सहज ही हम किसी परिवार के आंतरिक कलह की छवियां देख पाते, मगर दुर्भाग्यवश ये पत्र व्यक्तिगत या पारिवारिक नहीं है। ये पत्र भारत सरकार के अंतर्गत निबंधित एक बड़े राजनीतिक दल के लेटर हेड पर लिखा गया था और लिखने वाला उस दल का सर्वे सर्वा था। उसने अपनी ही पार्टी के एक सांसद और बड़े नेता को इसी साल मार्च महीने में ये पत्र लिखा था, जिसे उसने इन दिनों जारी किया है, जब उसकी पार्टी के पांच सांसदों ने अलग गुट बना लिया और उसे अकेला छोड़ दिया। कहानी उस लोजपा नायक दल की है जिसकी स्थापना स्वर्गीय रामविलास पासवान ने की थी, बिहार के दलितों को न्याय दिलाने के नाम पर। इन दिनों जब लोजपा अपने इतिहास के सबसे बड़े विवाद से होकर गुजर रही है, जब पार्टी के सबसे बड़े नेता के गुजर जाने के बाद वहां दो धड़ों में पार्टी पर काबिज होने का संघर्ष चल रहा है, तो दुर्भाग्य से ये संघर्ष राजनीतिक कम और पारिवारिक अधिक लग रहा है। इस मसले को लेकर भी लोगों की प्रतिक्रिया कुछ ऐसी ही है। चाचा ने भतीजे को धोखा दिया टाइप, और भी है चाचा भतीजा टाइप विवाद। राजनीतिक दलों में ऐसे चाचा भतीजा टाइप विवाद हाल के दिनों में कुछ और हो चुके हैं। एक तो समाजवादी पार्टी का वो विवाद है जब चाचा शिवपाल यादव ने भतीजे अखिलेश यादव के खिलाफ मोर्चा खोल दिया था। दूसरा राकपा का विवाद जब चाचा शरद पवार के खिलाफ उनके भतीजे अजीत पवार की असहमतियां सामने आई थीं। हालांकि राजनीतिक दल के अंदरूनी विवाद कैसे पारिवारिक कलह में बदल जाते हैं, इसका सबसे बड़ा नमूना द्रमुक का विवाद रहा है। तेलुगु देशम पार्टी में भी पार्टी पर काबिज होने के लिए सास और दामाद के बीच विवाद चल चुका है। चाचा भतीजा, भाई बहन और सास दामाद के विवाद अगर पारिवारिक हो तो चलता है, मगर जब वे किसी राजनीतिक दल के अंदरूनी विवाद बन जाते हैं तो बहुत अखरता है, क्योंकि राजनीतिक दल पारिवारिक नियमों और भावनाओं से नहीं चलते। नियम अनुसार उनका एक संविधान होता है और उसने अपेक्षा की जाती है कि वे उस संविधान के हिसाब से चलें। जिस तरह हम सरकारों से अपेक्षा रखते हैं कि वे लोकतांत्रिक तरीके से चलें, वैसी अपेक्षा हमें राजनीतिक दलों से भी करनी चाहिए कि वे अपनी व्यवस्था लोकतांत्रिक तरीके से संपादित करें। मगर दुर्भाग्यवश दुनिया के सबसे बड़े लोकतंत्र कहे जाने वाले अपने देश भारत में संविधान लागू होने के सत्तर साल बाद भी राजनीतिक दलों में लोकतंत्र नहीं आया है। आज की तारीख में भी देश में शायद ही कोई ऐसा राजनीतिक दल होगा जो अपने अंदर की प्रक्रियाओं को संचालित करने के लिए लोकतांत्रिक विधियों का पालन करता होगा। फैमिली प्राइवेट लिमिटेड बनकर रही पार्टियां, सवाल सिर्फ लोजपा जैसी पार्टियों का नहीं है जो सामाजिक न्याय के नाम पर बने मगर समय के साथ फैमिली प्राइवेट लिमिटेड बनकर रह जाए। सवाल उन दलों का भी है जहां आज की तारीख में कोई परिवार काबिज नहीं है, वहां भी प्रक्रियाएं किसी एक या दो व्यक्ति की मोनोपोली के हिसाब से ही चलती है, चाहे फिर वो नीतीश कुमार की jdu हो, मायावती की बसपा या ममता बनर्जी की तृणमूल कांग्रेस। और खुद को कैडर बेस्ट कहने वाली राष्ट्रीय पार्टी भाजपा, कांग्रेस और वाम दलों के भीतर कितना लोकतंत्र बचा है, इसकी असल गवाही उसके कार्यकर्ता ही दे सकते हैं। भाजपा हो या कांग्रेस, हर जगह हाईकमान की ही चलती है और कार्यकर्ताओं के लिए दरी बिछाने भर का काम तय हो चुका है। लगभग सभी दलों में ज्यादातर फैसले कोई परिवार, एक या दो व्यक्ति और उसका किचन कैबिनेट या उस दल का परामर्शी संगठन किसी बंद कमरे में गुप्त तरीके से करता है और सभी लोगों को उस फैसले को स्वीकार करना और सहमति देना ही होता है। आप याद कीजिए कि हाल के वर्षों में आपने कब किसी दल के राष्ट्रीय अध्यक्ष का चुनाव खुली वोटिंग के आधार पर होते देखा है? क्या देखा है आपने? ये सवाल है आवाम का। हालात तो ये हैं कि इस बात को अच्छा नहीं माना जाता कि उसका अध्यक्ष सर्वसम्मति से नहीं चुना गया, इसलिए चुनाव या मनोनयन जैसा भी हुआ हो, सर्वसम्मति का नाटक पूरी ईमानदारी से किया जाता है। राष्ट्रीय अध्यक्ष को छोड़ दें, पार्टी के लोकसभा या विधानसभा चुनाव के प्रत्याशियों का चयन क्या लोकतांत्रिक प्रक्रिया से होता है? उसे टिकट बांटते हैं और उसके लिए पार्टी के शीर्ष नेताओं के दरवाजों पर चुनाव के वक्त भीड़ उमड़ पड़ती है। लोजपा नेता chirag paswan के जिस पत्र का जिक्र ऊपर किया गया है, उसी में उन्होंने लिखा है कि आपने विधानसभा में पांच टिकट मांगे थे, हमने पांच टिकट दिए, क्या ये पार्टी के आंतरिक लोकतंत्र का नमूना है?
दरअसल इस बात का उदाहरण है कि हमारी पार्टियों में आंतरिक लोकतंत्र तो कभी बना नहीं। ये क्या होता है इसके बारे में बातें करने वाली पीढ़ी भी खत्म हो गई। नई पीढ़ी के लोग चाहे वे राष्ट्रीय अध्यक्ष ही क्यों ना हो, इस बात को नहीं समझते। आखिर में मैं उस प्रकरण को याद करना चाहूंगी जो 2011 के अन्ना आंदोलन के बाद घटा था, जब उस आंदोलन की उपज से बनी आम आदमी पार्टी ने पार्टी और प्रत्याशियों के चयन में लोकतांत्रिक प्रक्रियाओं को शामिल करने की कोशिश की थी। टिकट बांटने से पहले वोटरों से उनकी राय मांगी गई थी, मगर वो प्रक्रिया भी बहुत जल्द खत्म हो गई। पार्टी के लोगों ने मान लिया कि इनके भरोसे आगे का काम चलने वाला नहीं। अब वो भी एक या दो आदमी की पार्टी बनकर रह गई है। तो ये है लोकतंत्र का सच और लोकतंत्र में किस तरह से पार्टियां काम करती है उसका जीता जागता उदाहरण इस 5 या 10 या 15 मिनट के इस बुलेटिन में आप बहुत अच्छे से समझ सकते हैं। आज के लिए इतना ही। अगले सप्ताह फिर लौटेंगे लोकतंत्र के सच में खास मुद्दे के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।